अस्सलाम वालेकुम। aloo ke cutlets बनाने के लिए aloo बॉईल करके मैंने मैश कर लिए हैं। इसके अंदर अब जो मसाले डालेंगे वो प्याज और बारीक कट की हुई हरी मिर्च और एक चाय का चम्मच कुटी लाल मिर्च और एक चाय का चम्मच ज़ीरा और एक चाय का चम्मच कुटा धनिया, थोड़ी सी हल्दी, कुछ कड़ी पत्ता जो तड़के में जाएगा। ये सारे मसाले हम फ्राई करके डालेंगे इसमें। और राई, अजवाइन, कसूरी मेथी और ज़ीरा, ये सारी चीज़ें हम तड़के में डालेंगे और ये सारा मसाला फ्राई करके फिर हम इसके अंदर डालेंगे। और क्योंकि फ्राई करके आप मसाला डालें और फिर cutlets बनाएं, इसका जायका देखें कितना टेस्टी मज़ेदार सा होता है। अब हम मसाले सारे इसके अंदर मिक्स करेंगे। सबसे पहले हमने हरी मिर्चें डाली हैं, फिर प्याज डाली है, बाकी चीज़ें हम फ्राई करके इसके अंदर डालेंगे। और ये मसाले, ये तड़के का सामान है और ये मसाले हैं जो फ्राई करेंगे और फ्राई करके हम इसके अंदर डालेंगे। अब कड़ी पत्ता, ज़ीरा और तड़के का सारी राई वगैरह डाल के मैंने कड़कड़ा लिया है। ये हल्दी, मिर्च और कुटा धनिया भी हमने इसमें डाल दिया है। अभी इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। नमक भी इसमें ऐड कर दें आप, एक चाय का चम्मच, सॉरी आधा चाय का चम्मच नमक भी इसमें ऐड कर दें और इन सबको फ्राई करके बहुत स्लो आंच पे फ्राई करें, वरना ये ड्राई रोस्ट करना है, सारा का सारा जल जाएगा अगर आपने तेज़ गैस रखा तो। इसको फ्राई करें और ये फ्राई किया हुआ मसाला आप इसमें डालें और फिर देखें आपके cutlets कितने शानदार बनते हैं। अब हम इसकी टिक्कियाँ मिक्स करेंगे अच्छी तरह और इसकी टिक्कियाँ बना लेंगे। टिक्कियाँ बनाकर आपने क्या करना है, कॉर्नफ्लावर एक प्लेट में डाल लें और उसमें कुछ मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है। कॉर्नफ्लावर प्लेट में डालें और ये जो हमने टिक्कियाँ aloo की बनाई हुई हैं उसके अंदर कोट करें और फ्राई करना शुरू कर दें। ये ब्रेड क्रम है जो मैं इसमें डाल रही हूँ और इसको अच्छी तरह कॉर्नफ्लावर लगा के और बस इसको शैलो फ्राई कर लें। इसको <clears throat> fry करने के बाद आप जो है तो फ्राई इसको स्लो आंच पे आप करें और स्लो फ्लेम फ्लेम पर इसको आप थोड़े से ऑयल के अंदर फ्राई करें तो बहुत अच्छी crispy क्रंची सी ये तैयार हो जाएंगी। ये देखें मैंने इस तरह इसको स्लो आंच पर बिल्कुल हल्के से चूल्हा बहुत स्लो रखा हुआ है जिस पे मैं फ्राई कर रही हूँ, बस इस तरह इसको गोल्डन करके निकाल लेंगे मैं। और बस इस तरह ये मज़ेदार सी aloo की टिक्कियाँ तैयार हैं। मसाला फ्राई करके जब आप इसमें डालेंगे तो इसका चेंज, जायका बिल्कुल चेंज देखेंगे। और इस recipe को ज़रूर ट्राई करें। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। यूट्यूब चैनल पर आप इसकी मुकम्मल वीडियो देखें zaiqa E Rehmat के नाम से। फेसबुक पेज पर भी आपको मुकम्मल वीडियो मिलेगी और स्नैप वीडियो और इंस्टाग्राम पर या आपको थोड़ी सी शॉर्ट वीडियो मिलेगी। तो ये देखें मेरे cutlets तैयार हो गए। अब इसको आप जिस तरह जिस चटनी से आप खाना चाहते हैं, आपकी जो पसंद है आप इसको यूज़ करें। खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।